हेलो ट्रेडर्स, तो भाई लोग साथ है आपका आज की इस नई वीडियो में। मैं हूं हर्ष और आज का टॉपिक है मेरा एक ऐसी स्ट्रेटजी आपको देना जिसे आप वन मिनट पे, थ्री मिनट पे, फाइव मिनट पे और टेन मिनट के टाइम फ्रेम पे भी आप इसे यूज कर सकते हैं। इसका एक ही काम है, आपको Scalping करके एक अच्छा प्रॉफिट आपको कमा कर देना। Scalping सब लोग जानते होंगे भाई Scalping क्या होती है। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट या ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट के अंदर जो प्रॉफिट बुक कर लिया जाए उसी को Scalping कहते हैं। तो जो भी भाई चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो चलेगी तो वीडियो को लाइक करके जाना और कमेंट में लिखकर भी बताना मुझे कि इस स्ट्रेटजी की एक्यूरेसी आपके हिसाब से कितनी है, क्योंकि मैं आपको लॉसेज वाली ट्रेड्स भी दिखाऊंगा, आपको प्रॉफिट वाली ट्रेड्स भी दिखाऊंगा और केवल आज के दिन की ट्रेड्स बताने वाला हूँ कि आज के दिन कितनी ट्रेड बनी है और आप किस तरह से ट्रेड कर सकते हैं। तो वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए, इसलिए वीडियो को डायरेक्ट शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपके लिए एक ईएमए यहाँ पे लगाया है, 22 ईएमए, ठीक है। ईएमए आपको लगाना आता होगा, कैसे लगाना है, इंडिकेटर्स में जाना है और ईएमए सर्च कर देना है। मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल लिखा हुआ आएगा, वो आपको सर्च कर लेना है और उसको यहाँ पे सेटिंग में आपके लेंथ में यहाँ पे 22 कर देना है, ठीक है। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं कर रहा हूँ इसलिए मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ। तो ईएमए मैंने इसलिए आपको लगाया ताकि आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस का थोड़ा सा अंदाज़ा लगा रहे कि मार्केट सपोर्ट ले रहा है या रेजिस्टेंस ले रहा है, ठीक है। बस इतना काम के लिए मैंने ईएमए लगाया है। जैसे कि ईएमए यहाँ पे ऊपर चल रहा है तो ये यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। जब रेजिस्टेंस का काम कर रहा है मतलब कि हमें पुट साइड की ट्रेड्स लेनी है, ठीक है। जब ये सपोर्ट का काम करेगा तब हमें कॉल की ट्रेड लेनी है, लेकिन यहाँ पे सपोर्ट का काम ऐसा खास इसने कहीं पे दिखाया नहीं है। बाकी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सपोर्ट का काम दिखाया है तो यहाँ पर केवल कॉल साइड की ट्रेड्स लेनी है। तो ये सारी ट्रेड्स आपको मैं अभी बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो स्ट्रेटजी का सबसे पहला रूल क्या है कि मार्केट कहीं पे सस्टेन करना चाहिए, ठीक है। मार्केट कहीं पे सस्टेन करना चाहिए, मार्केट कहीं पे रुकना चाहिए, ठीक है। जब मार्केट रुकता है तो उसका मतलब होता है कि वहाँ पे बायर्स भी हैं, सेलर्स भी हैं, ठीक है। लेकिन वो ना तो बायर्स ज़्यादा हैं ना सेलर्स ज़्यादा हैं, जो एक साइड में ज़्यादा हो जाएंगे, बायर्स ज़्यादा हो जाएंगे, सेलर्स कम हो जाएंगे, मार्केट ऊपर की ओर निकल जाएगा। सेलर्स ज़्यादा हो जाएंगे, बायर्स कम पड़ जाएंगे तो मार्केट नीचे की ओर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मार्केट यहाँ तक आया और यहाँ पर सस्टेन किया, ठीक है। यहाँ पर मार्केट सस्टेन करने लगा है, ओके। और यहाँ पर सस्टेन करने के बाद में यहाँ पर देखिए एक रेड कैंडल ऐसी आई है जिसने इस रेंज को तोड़ा है, ठीक है। जब रेंज यहाँ पे तोड़ी गई है तो इसका मतलब है कि यहाँ पर सेलर्स ने इंटरेस्ट दिखाया है कि सेलर्स इसे नीचे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, और जब सेलर्स इसे नीचे ले जाएंगे तो यहाँ पर देखिए बायर्स भी आए हैं, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादा बायर्स भी आए हैं जो कह रहे हैं कि मार्केट को हम नीचे नहीं जाने देंगे। तो यहाँ पर बायर्स आए हैं, बायर्स ने कोशिश की है मार्केट को ऊपर ले जाने की, लेकिन अगेन यहाँ पर और ज़्यादा सेलर्स आए हैं और मार्केट को नीचे की ओर दोबारा से गिरा दिया। तो हमें ट्रेड कहाँ पे लेना है कि जब ये सेलर्स यहाँ पे रेंज को ब्रेकआउट करेंगे तब हमें अलर्ट होना है, ठीक है। यहाँ पर हमें केवल अलर्ट होना है कि रेंज का ब्रेकआउट हो चुका है, यहाँ पर इंटरेस्ट सेलर्स दिखा रहे हैं। बायर्स जब आ जाएंगे तब भी हमें डबल कंफर्मेशन हो जाना है कि बायर्स आ चुके हैं, बायर्स ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद ट्रेड हमें कब लेना है, जब ये नए सेलर्स यहाँ पे दोबारा से आएंगे जो यहाँ पर मार्केट को दोबारा गिराने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तब हमें इन कैंडल्स में जो ग्रीन कैंडल का ब्रेकआउट करेगी, ठीक है, ग्रीन कैंडल का होना बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। तो जब ग्रीन कैंडल का ब्रेकआउट होगा तब इन कैंडल्स में हमें, इस वाली कैंडल में हमें ट्रेड लेना है एक पुट साइड का, ठीक है। हमें एक पुट को बाई करना है। आप चाहें तो आप एट द मनी या फिर थोड़ा सा इन द मनी का ट्रेड ले सकते हैं अपने अनुसार।
क्योंकि कुछ बिगनर्स हैं, कुछ लोग हज़ार दो हज़ार से ट्रेड करते हैं और कुछ लोग भाई दस बीस पचास हज़ार से ट्रेड करते हैं। तो जिनके पास प्रीमियम ही कम है तो वो भाई कम क्वांटिटी ट्रेड करेंगे और थोड़ा सा वो आउट ऑफ the money के साइड में जाते हैं। तो वो अपने हिसाब से आप मेंटेन कर लीजिए कि आपको कौन सी साइड का लेना है अपने प्रीमियम के हिसाब से। तो जब हम यहाँ पे पुट को बाई करेंगे तो स्टॉप लॉस हमारा केवल उस ग्रीन कैंडल के हाई का रहने वाला है, बड़ा स्टॉप लॉस हम कभी नहीं लगाते हैं और ना ही हमें लगाना है, ठीक है। वन मिनट का टाइम फ्रेम मैंने इसीलिए आपके लिए लगाया है ताकि हमें बड़ा स्टॉप लॉस का सामना ना करना पड़े, ठीक है। और जैसे ही ट्रेड हम लेंगे तो हमें एक फास्ट में मूवमेंट देखने के लिए मिलेगी। फास्ट में मूवमेंट क्यों आएगी? क्योंकि यहाँ पे सेलर्स आए हैं दोबारा, ठीक है। यहाँ पर सेलर्स फास्ट में गिराया, यहाँ पे बायर्स दोबारा आए, सेलर्स जब दोबारा आएंगे फास्ट में मूवमेंट आएगी। अगेन यहाँ पे बायर्स आए, जब सेलर्स दोबारा आएंगे फास्ट में मूवमेंट यहाँ पे अगेन I है। तो ऐसे ही जब जो ट्रेंड यहाँ पे चेंज होगा, ठीक है, यहाँ पर मूविंग एवरेज दूर होता जाएगा, इसका मतलब है कि ट्रेंड में यहाँ पे मूवमेंट ज़्यादा है और ज़्यादा मूवमेंट आ रही है, ट्रेंड ज़्यादा बड़ा चल रहा है। तो जब जब ग्रीन कैंडल्स आपको दिखेंगी, ठीक है, जब जब ग्रीन कैंडल्स दिखेंगी, ग्रीन कैंडल का ब्रेकआउट तुरंत आप एक पुट बाई करना और स्टॉप लॉस आपको ग्रीन कैंडल के हाई का लगाना है, टारगेट तुरंत बुक करना है दो से तीन मिनट चार मिनट में, ठीक है, पांच मिनट से ऊपर मत जाने दीजिए। जो प्रॉफिट आपको लगातार दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पर देखिए पहली ग्रीन कैंडल देखिए, तुरंत अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाओ, ठीक है, वेट मत करो। और जब इस ग्रीन कैंडल का देखिए यहाँ पर भी ग्रीन कैंडल का ब्रेकआउट हुआ है, अगर यहाँ पे एक पुट बाई करें तो यहाँ पर हमारा एक एसएल जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैं आपको स्टॉप लॉस वाली ट्रेड्स ना दिखाऊं, लेकिन मैं क्या कहना चाहूंगा कि जब आपको दो प्रॉफिट्स हो जाएंगे तो आपको तीसरा ट्रेड करना नहीं चाहिए, ठीक है। ये सबसे बड़ा रूल है मार्केट का। जो भी लोग ट्रेड करना चाहते हैं या फिर सीख रहे हैं या फिर आप मार्केट में काफ़ी लॉस ले चुके हैं, तो भाई उन सबको मैं बता दूं, लगातार दो प्रॉफिट होने के बाद आपको कोई भी ट्रेड नहीं करनी चाहिए, ठीक है। लगातार दो लॉसेज होने के बाद भी आपको कोई ट्रेड नहीं करनी चाहिए, ठीक है। अगर एक लॉस हुआ है आपको दूसरा चांस भी लेना चाहिए, अगर दो लॉसेज हो चुके हैं तो आपको कोई चांस नहीं लेना चाहिए, ठीक है। दो ट्रेड से ज़्यादा ट्रेड नहीं करनी चाहिए। अगर आपका कोई बेस्ट सेटअप है वो बन रहा है तब आप तीसरी ट्रेड का चांस लीजिए, बाकी एक ही सेटअप पे तीन ट्रेड मत करो, क्योंकि आप ऑलरेडी दो लॉसेज ले चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको लॉसेज दिखा दिए, ठीक है। यहाँ पर अब हमें देखिए यहाँ पर क्या दिख रहा है, यहाँ से एक रेंज यहाँ पर बनी है, ठीक है, ये एक रेंज बनी है। अब इस रेंज का ब्रेकआउट जब होगा तब कल की साइड में देखेंगे कि कल क्या होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ट्रेंड हमने एक पकड़ लिया, अब यहाँ पर दूसरा ट्रेंड की बारी आई। यहाँ पर देखिए एक रेंज यहाँ पे बनाई है, ठीक है। यहाँ पर रेंज का ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट होने के बाद मुझे चाहिए एक ग्रीन कैंडल, ये कंपलसरी है सर। ग्रीन कैंडल आई, जब ग्रीन कैंडल आएगी तभी मैं पुट को बाई कर सकता हूँ। यहाँ पर ग्रीन कैंडल नहीं आई, मैंने कोई पुट को बाई नहीं किया। मार्केट ऊपर की ओर जा रहा है, जब मार्केट ऊपर की साइड में जाएगा तो ग्रीन कैंडल्स के बाद में मुझे एक रेड कैंडल चाहिए। जब मार्केट में बायर्स आएंगे, बायर्स आएंगे तो मार्केट ऊपर जाएगा, उसको रोकने के लिए सेलर्स आएंगे, या फिर आप ये कह सकते हैं कि वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग होगी। तो यहाँ पे एक रेड कैंडल बन जाएगी। रेड कैंडल का ब्रेकआउट जब ऊपर की साइड में होगा तब मुझे कॉल को बाई करना है। तो यहाँ पर ग्रीन कैंडल के बाद रेड कैंडल नहीं है तो मैं यहाँ पे कॉल को भी बाई नहीं करूंगा, ठीक है। कंडीशंस के साथ में ही ट्रेड करना है। आप लोग कहेंगे कि भाई मार्केट ऊपर आ गया, अभी यहाँ पे रेड कैंडल आ गई और रेड कैंडल के ब्रेकआउट पे मैं अगर यहाँ पे कॉल बाई करता हूँ तो यहाँ पर हमारा एसएल जाएगा। तो सर यहाँ पर आप देखिए कि मार्केट कितना धीरे धीरे ऊपर गया, लेकिन इस रेंज को तोड़ नहीं पाया, ठीक है।
ये वही रेजिस्टेंस है जो प्रीवियस में नहीं टूटा है और मार्केट ने ऑलरेडी यहाँ से यहाँ तक का मूवमेंट दिया है, ठीक है। अभी अभी मार्केट ने इतना बड़ा मूवमेंट दिया है, तो मूवमेंट जाने के बाद आपको रेड कैंडल मिले या ग्रीन कैंडल मिले, आपको ट्रेड नहीं करना है, चाहे कॉल साइड हो या पुट साइड हो, ठीक है। वैसे ही यही रूल मैं यहाँ पर भी अप्लाई कर सकता था, लेकिन आपको लॉस भी दिखाना जरूरी है। ग्रीन कैंडल के बाद प्रॉफिट यहाँ पे, ग्रीन कैंडल के बाद प्रॉफिट यहाँ पे, तो मार्केट ऑलरेडी मूवमेंट दे चुका है, ठीक है। मार्केट में ऑलरेडी मूवमेंट आ चुकी है, उसके बाद हमें ट्रेड नहीं करना चाहिए, ठीक है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे सारी चीज़ें आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ और बताने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपको ईजिली समझ में आए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए मार्केट ने ये वाली एक रेंज बनाई है, ठीक है। मार्केट ने प्रॉपर एक रेंज बनाई है जिसमें मार्केट फंसा हुआ है और इस रेंज का प्रॉपर ब्रेकआउट किया है इस रेड कैंडल ने, ठीक है। इतना हमें क्लियर दिख रहा है कि प्रॉपर ब्रेकआउट हो चुका है। ब्रेकआउट होने के बाद मुझे क्या चाहिए, ग्रीन कैंडल सर, ठीक है। ग्रीन कैंडल हमें क्लियर यहाँ पे दिख रही है, दो मिनट की दो कैंडल्स आई हैं, तो दो कैंडल्स के बाद जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट होगा सर, मैं यहाँ पे एक पुट को बाई करूंगा। स्टॉप लॉस रहेगा मेरा मात्र इतना सा छोटा सा स्टॉप लॉस ग्रीन कैंडल के हाई का। तुरंत मैं पुट के और तुरंत मैं प्रॉफिट बुक करूंगा। प्रॉफिट कितना बुक करना है, जब तक मार्केट गिर रहा है और पहले ग्रीन कैंडल मुझे दिख रही है, तुरंत मैं अपना प्रॉफिट बुक कर लूंगा, ठीक है। अगेन मैं दोबारा ट्रेड करूंगा। देखिए आप लोग कहेंगे भाई कि हम यहाँ तक क्यों नहीं होल्ड कर सकते हैं, भाई कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं, या फिर आपको ट्रेड करना आता है कर सकते हैं। लेकिन मैं बिगनर्स के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ तो मैं उनको बताना चाहूँगा कि बड़ा प्रॉफिट आप होल्ड मत कीजिए, बड़े लॉसेज को भी आप होल्ड मत करो। आपको चार मिनट तक लगातार प्रॉफिट मिल रहा है तो आपको ये बुक करना चाहिए। हो सकता है मार्केट यहीं से रिवर्स हो जाए, आपके प्रॉफिट को भी ले जाए, जेब से लॉस को भी ले जाए, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं आपको कुछ रूल्स बता रहा हूँ, अगर आपके पास में खुद का एक्सपीरियंस है तो आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। जैसे ही देखिए यहाँ पे ग्रीन कैंडल का दोबारा ब्रेकआउट हुआ है, आप यहाँ तक प्रॉफिट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक भी ले सकते हैं, अकेली कैंडल आपको एक अच्छा प्रॉफिट दे देगी, क्योंकि मैं Scalping आपको बता रहा हूँ, ना कि लंबे समय तक होल्ड करने की कोई स्ट्रेटजी, ठीक है।
देखिए कुछ लोग बिगनर्स हैं, कुछ लोग शुरुआत कर रहे हैं, कुछ लोग मार्केट में नए नए आ रहे हैं, कुछ लोग सीख रहे हैं, लेकिन ट्रेडिंग करने के लिए आपको एक डीमेट अकाउंट की जरूरत पड़ेगी। तो मैं आपको प्रेफर करना चाहूंगा आस्था ट्रेड। आस्था ट्रेड एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको पांच गुना मार्जिन दे रहा है। अब पांच गुने मार्जिन का लाभ क्या है, बिगनर्स भाई नहीं समझ पाते हैं, तो वो मैं आपको बता दूं। अगर आप किसी भी ब्रोकर में अकाउंट ओपन कराएंगे तो वहां पर मान के चलिए आप दस हजार रुपए में किसी लॉट को बाई कर रहे हैं, ठीक है, तो उस दस हजार रुपए के लॉट को आप आस्था ट्रेड में पांच गुने मार्जिन के साथ में सिर्फ दो हजार रुपए में बाई कर सकते हैं। यह है पांच गुने मार्जिन का लाभ। तो जिनके पास में कैपिटल कम है, ट्रेडिंग शुरुआत करना चाहते हैं, जो लोग बिगनर्स हैं, अभी अभी मार्केट में नए आ रहे हैं और कम पैसे से ट्रेड करना सीखना चाहते हैं, एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं, लॉस और प्रॉफिट से लड़ना चाहते हैं, लेकिन बड़ा अमाउंट अगर वो पे करेंगे तो बड़े लॉसेज का सामना करना पड़ेगा, तो इन सब का सॉल्यूशन आस्था ट्रेड आपके लिए लाया है। पांच गुना मार्जिन दे रहा है। अगर मान के चलते हैं कोई ब्रोकर आपको ढाई हजार रुपये में आपको दे रहा है एक लॉट, ठीक है, ढाई हजार रुपये में एक लॉट मिल रहा है आपको, एक्सपायरी के दिन हो जाता है ऐसा, तो ये आपको आस्था ब्रोकर आपको देगा सिर्फ पांच सौ रुपये में, ठीक है, सिर्फ पांच सौ रुपये में आपको देगा वो, मतलब पांच गुना कम लगेगा। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप अकाउंट ओपन करा सकते हैं। पांच मिनट में आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा, दूसरे दिन से ही आप वहां पर ट्रेडिंग शुरुआत कर सकते हैं। बात करें अकाउंट ओपनिंग की, तो पाँच सौ रुपये ये अकाउंट ओपनिंग पर लेता है, लेकिन वो इसकी फीस नहीं है, वो आपको डीमेट अकाउंट में मिल जाएंगे, वहां से आप उनसे ट्रेड भी कर सकते हैं या फिर आप उन्हें विड्रॉ भी कर सकते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो जल्दी से जाइए और आस्था में अकाउंट ओपन कराकर पांच गुने मार्जिन का लाभ उठाइए।
तो कितनी सारी ट्रेड्स हैं देखिए, अभी यहाँ पर सिर्फ एक बजा, ठीक है, आज का ये दिन है, सिर्फ एक दिन की ट्रेड्स मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है।
अभी मार्केट में देखिए एक चीज़ ऐसी है, जब ज़्यादातर लोग ट्रैप होते हैं, ठीक है, मार्केट में अगर आपको दिखे कि एक एक मिनट की कैंडल्स बन रही है लेकिन मार्केट बहुत स्लो चल रहा है, ट्रेंड का भी पता चल जाए ना आपको, तब भी मार्केट में कभी मत घुसो। जब तक कैंडल्स आपको ये ऐसी नहीं दिखेंगे ना जैसे बेगरी, ठीक है, मतलब कि अलग अलग थोड़ी बड़ी बड़ी कैंडल्स अगर आपको नहीं दिखे तब तक समझ जाइए कि यहाँ पे कोई भी ट्रेंड नहीं है। और अगर हम यहाँ पे ट्रेंड के साथ में भी ट्रेड करेंगे ना तो भी हमें लॉसेज होने वाले हैं, ठीक है। तो ऐसे साइडवेज में, ठीक है, ऐसे साइडवेज में स्लो मार्केट में कभी मत फंसिए सर, कभी। आप लोग सोचेंगे कि Scalping करके प्रॉफिट लेकर निकल जाएं, लेकिन यहाँ पे आपको केवल फंसाया जाएगा, ठीक है, केवल फंसाया जाएगा आपको। केवल प्रॉपर प्रॉपर ट्रेड कब मिलेगी आपको, मैं काफ़ी देर से बोल रहा हूँ, प्रॉपर ट्रेड करने के लिए आपको एक रेंज मिलेगी, ठीक है, एक प्रॉपर रेंज मिलेगी जिसको मार्केट फॉलो कर रहा है, ठीक है। प्रॉपर रेजिस्टेंस से मार्केट गिरता है, प्रॉपर सपोर्ट से ऊपर जाता है, तो वो एक रेंज बन जाएगी। रेंज का जब प्रॉपर ब्रेकआउट आपको दिखेगा ना, तब ग्रीन कैंडल्स आएंगी, तब प्रॉफिट बुक करना है आपको पुट साइड में। वैसे ही मार्केट रेंज का ब्रेकआउट ऊपर की साइड में करेगा ग्रीन कैंडल साथ में, उसके बाद आपको रेड कैंडल दिखेगी, ठीक है। उसके बाद रेड कैंडल जब यहाँ पे आ जाएगी, उस रेड कैंडल का ब्रेकआउट जब होगा ग्रीन कैंडल के साथ में, तब आपको कॉल साइड में ट्रेड करना है, ठीक है। अभी मैं आपको सब कुछ दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखिए, आप यहाँ पर रेंज भी मिलेगी आपको, ट्रेड भी मिलेगी आपको, ओके। यहाँ से देखिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ पे रेड कैंडल ब्रेकआउट पे आप प्रॉफिट बुक करिए, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर देखिए ये एक रेंज है, ठीक है, ये आपको रेंज फाइंड आउट करनी होगी, ठीक है। यहाँ पर रेजिस्टेंस मार्केट नीचे आया, यहाँ से रेजिस्टेंस मार्केट नीचे आया, यहाँ पे सपोर्ट है मार्केट ऊपर गया, यहाँ से सपोर्ट है यहाँ पे ऊपर गया, ठीक है। ये होती है रेंज, ठीक है। रेंज आपको फाइंड आउट करनी पड़ेगी। यहाँ से मार्केट ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, ठीक है, अगेन ऊपर की ओर गया, तब जाके इसका ब्रेकआउट हुआ। तो ये एक रेंज है। रेंज का ब्रेकआउट जब होगा तो तब मुझे चाहिए एक रेड कैंडल सर, ठीक है। यहाँ पे इस रेड कैंडल के ब्रेकआउट पे भी आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं, यहाँ पे इस रेड कैंडल पे भी ब्रेकआउट पे आप ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन कॉल साइड में जब आप ट्रेड लेंगे ना, देख सकते हैं आप कहीं भी, आप मैं बोलता हूँ ना, जब मार्केट में ट्रेंड बनेगा ना, ईएमए आपका दूर होता हुआ जाएगा, और जब ट्रेंड बनता है तो आपको बड़ी बड़ी कैंडल्स मिलेंगी जो आपको बड़ा बड़ा प्रॉफिट आपको देकर जाएंगी, ठीक है। देख सकते हैं रेड कैंडल्स के ब्रेकआउट पे यहाँ पर फुल प्रॉफिट आपको मिला है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको अगेन दोबारा से कह देता हूँ, जब मार्केट में आपको यहाँ पे मान के चलते हैं आपका मन कर रहा है कि ये एक रेंज बन गई, रेंज के बाद में मुझे ब्रेकआउट हो गया, रेड कैंडल के ब्रेकआउट पे प्रॉफिट करना है, ठीक है। तो ऐसे माइंडसेट से पहले आपको ये चीज़ सोचनी है, मार्केट आया कहाँ से। मार्केट सर यहाँ से आया, ठीक है, या मैं आपको दिखा दूं, मार्केट यहाँ से गया, यहाँ से मार्केट गया है। और आप लोग कहाँ पे सोच रहे हैं, आप लोग सोच रहे हैं कि यहाँ पे मैं एक कॉल बाई कर लूँ, तो भाई आपको लॉस का ही सामना करना पड़ेगा। प्रॉफिट कैसे मिल सकता है आपको, जब आप एक टॉप पे कॉल को बाई करोगे, टॉप पे पुट बाई किया जाता है ना कि कॉल। तो माइंडसेट को थोड़ा सा समझिए और मार्केट के बिहेव को थोड़ा समझिए। मार्केट में अगर आपको ट्रेड तब करना है, मगर मार्केट में अगर आपको ट्रेड करना है तो मार्केट पहले 20% निकल चुका होगा, ठीक है, निकल चुका होगा, तब आपको पता चलेगा कि यहाँ पर ट्रेंड चेंज हो चुका है, हमें एक कॉल बाई करना चाहिए। तब आप 80% तक आप उसे प्रॉफिट को कमा सकते हैं और 100% पे जाके मार्केट फिर रिवर्स करेगा, ठीक है। तो बीच में जो टाइम है मार्केट का, उस प्रॉफिट को बुक करने की कोशिश कीजिए। पूरी रेंज के बीच का प्रॉफिट आप बुक कर सकते हैं इस स्ट्रेटजी से, ठीक है। और देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर आप चाहें तो ऐसे करके ट्रायंगल्स टाइप में आप ऐसे बना सकते हैं, ठीक है। या फिर आप ईएमए को इस तरह से यूज कर सकते हैं कि यहाँ पर देखिए ईएमए को ब्रेकआउट किया नीचे, ठीक है, ईएमए को नीचे ब्रेकआउट किया है, लेकिन यहाँ पर वन मिनट का टाइम फ्रेम है तो छोटा सा ब्रेकआउट मान के चलिए, लेकिन ये इस ग्रीन कैंडल का ब्रेकआउट, हमारी स्ट्रेटजी क्या कहती है, मार्केट नीचे ग्रीन कैंडल के ब्रेकआउट पे हम पुट बाई करेंगे। तो ग्रीन कैंडल का ब्रेकआउट नहीं हुआ तो मैं यहाँ पे पुट को भी बाई नहीं करूंगा, ठीक है। अगेन देखिए मार्केट ऊपर की ओर गया तो यहाँ पे छोटी ग्रीन कैंडल, छोटी ग्रीन कैंडल, इन ग्रीन कैंडल्स के ब्रेकआउट पे प्रॉफिट बुक किया जा सकता है, ट्रेड लिया जा सकता है, वरना आप कम से कम इस पे ब्रेकआउट कर सकते हैं या फिर आप इस पे भी ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। प्रॉपर ट्रेड्स कैसे हैं, मार्केट में ट्रेंड मिलना चाहिए, ठीक है, मार्केट में ट्रेंड मिलना चाहिए। उस ट्रेंड में ग्रीन कैंडल्स आपको सिंगल ग्रीन कैंडल्स मिलती जाएंगी ना, वो आपको बड़े-बड़े प्रॉफिट्स के लिए आपके लिए तैयार कर देंगी। तो बड़े-बड़े प्रॉफिट्स अगर आपको चाहिए तो सिंगल ग्रीन कैंडल्स या फिर सिंगल रेड कैंडल्स का इंतजार कीजिए सर। तो आज के दिन मैंने कितनी ट्रेड्स आपको बताई हैं और कितने प्रॉफिटेबल ट्रेड्स हैं, कितने लॉसेज वाली ट्रेड्स हैं, आपको कमेंट में लिखकर मुझे बताना होगा। और कमेंट में लिखकर मुझे ये भी बताइए कि इस स्ट्रेटजी की एक्यूरेसी कितनी है, क्या ये लंबे समय तक इस स्ट्रेटजी से ट्रेड किया जा सकता है। और अगर आप चाहें तो इस स्ट्रेटजी पे मैं और भी ज़्यादा वीडियोस बनाऊं ताकि और भी अच्छे से समझ में ये स्ट्रेटजी आपकी आए, तो आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो से शायद आपको कुछ सीखने के लिए भी मिला होगा। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके जाएं। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।